हेलो फ्रेंड्स, तो मैं हूं मेहताब और आप देख रहे हैं ट्रेंडी प्रोडक्ट्स। तो आज के इस वीडियो में आपको एक नए प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूं, जिसका नाम है ubtan nourishing cold cream. क्योंकि बहुत ही जल्द ठंड आने वाली है और ठंड के दिनों में हम लोग ज़्यादातर मॉइस्चराइजिंग क्रीम का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप अपने लिए एक बेस्ट मॉइस्चराइज़र क्रीम चूज कर सकें। तो ये वीडियो में अंत तक बने रहिए, आपको खुद पता चल जाएगा कि ये मॉइस्चराइज़र क्रीम आपके लिए बेस्ट है या फिर नहीं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Trendy product.
तो सबसे पहले इस मॉइस्चराइज़र क्रीम के कंपनी के बारे में जानते हैं कि इसे कौन कंपनी बनाती है। तो इसे मामा अर्थ कंपनी बनाती है, जो कि बहुत ही अच्छा ब्रांड है। इसके बहुत से प्रोडक्ट आपको मार्केट में देखने को मिल जाएंगे और इसके जितने भी प्रोडक्ट आते हैं वो सारे के सारे बेस्ट होते हैं। अब जानते हैं कि इसके इस्तेमाल करने से हमें क्या-क्या रिजल्ट मिल सकता है, यानी क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। अगर आप इस कोल्ड क्रीम का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके स्किन को मॉइस्चराइजर करने का कार्य करता है, जिससे आपका स्किन काफ़ी सॉफ्ट और काफ़ी चिकना बन जाता है, जिससे स्किन देखने में काफ़ी बेहतर लगता है। इस क्रीम का इस्तेमाल अपने फेस में भी कर सकते हैं और अपने बॉडी में भी कर सकते हैं, दोनों जगह इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये हमारे स्किन में आसानी से ऑब्जर्व हो जाता है और हमारे स्किन को चिपचिपा नहीं बनाता है, जिससे हमारा स्किन काफ़ी सुंदर और काफ़ी सॉफ्ट दिखता है। अकॉर्डिंग टू this company, अगर आप इस कोल्ड क्रीम का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके स्किन को पोषण देता है, जिससे आपका स्किन सेफ और सुरक्षित रहता है। साथ ही आपके स्किन को ग्लोइंग करने का भी कार्य करता है, जिससे आपका स्किन काफ़ी सुंदर दिखता है। तो आप इसका इस्तेमाल ईजिली कर सकते हैं। अगर आपका ड्राई स्किन है तो आप इस कोल्ड क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं, या आपके स्किन को नॉर्मल बनाने का कार्य करता है, जिससे आपका स्किन काफ़ी सुंदर दिखता है। इस कोल्ड क्रीम का इस्तेमाल कोई भी कर सकता है, चाहे वो लड़का हो या फिर लड़की हो, कोई भी इसका इस्तेमाल कर सकता है, सभी के लिए सूटेबल है। इसमें विटामिन ई और बादाम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हमारे स्किन के लिए काफ़ी यूजफुल है। तो आप इसका इस्तेमाल इजीली कर सकते हैं, आपको इससे बहुत से बेनिफिट होगा। आपको बता दूं कि ज़्यादातर लोग ठंडी के दिन में ही कोल्ड क्रीम का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ठंडी के दिनों में लगभग सारे लोगों का स्किन ड्राई हो जाता है और ड्राई होने की वजह से सबका स्किन बेकार दिखता है, इसलिए इसका इस्तेमाल करते हैं ताकि स्किन को नॉर्मल बना सके। बट कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका स्किन गर्मी के दिन में भी ड्राई हो जाता है, वो लोग इसका इस्तेमाल गर्मी के दिन में भी कर सकते हैं। बट जिनका ऑयली स्किन है वो इसका इस्तेमाल गर्मी के दिन में ना करें, क्योंकि उनके स्किन को और ज़्यादा ऑयल ऑयली बना देगा, जिससे उनका स्किन बेकार दिखने लगेगा और भी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है, इसलिए वो लोग गर्मी के दिन में इसका इस्तेमाल ना करें। अब चलिए बात करते हैं कि इस कोल्ड क्रीम के इस्तेमाल करने से क्या हमें कोई नुकसान होने की संभावना है या फिर नहीं। तो आपको बता दूं कि अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको इससे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, इसका भी रीज़न है। तो इसका रीज़न ये है कि इसको बनाने के लिए नेचुरल इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है, जिससे कि हमारे स्किन पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। आप इसका इस्तेमाल ईजिली कर सकते हैं, क्योंकि इसमें पैराबेन और टॉक्सिन जैसे हानिकारक केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं वो सारे के सारे आयुर्वेदिक हैं, जिससे आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। आप इसका इस्तेमाल ईजिली कर सकते हैं।
तो ये थी मेरा ओपिनियन और ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं कैसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।